वेने आपर गेम को खेलना था और जो ऐसा नहीं करेगा उसको पिशली के छटके दिये जाएंगी क्या आपने कभी ऐसी गेम खेली है जिसमें एक गलती की वज़ा से आपकी जान भी जा सकती है तो कहानी के शुरू में हम एक मशूर यूट्यूबर को देखते हैं जिसका नाम जैक्स प्रो होता है वो प्रें स्टूडियो में बैठा एक गेम के बारे में बता रहा था वो बताता है कि इस गेम में 8 प्लेयर्स होंगी और 8 बेस्ट गेम्स होंगी लेकिन इस गेम का विनर सिर्फ एक ही होगा जो इस गेम को अकल मंती से खेलेगा और इस गेम का नाम होगा आप्टो गेम्स जो इस मूवी का नाम भी है इसके बाद हमें जैक्स प्रो के स्टूडियो का सीन दिखाय जाता है जहाँ पर कैरी नाम की नड़की भी इस गेम में हिस्सा लेने आई थी यहाँ पर सबसे पहले कैरी सी जेक्स प्रो के स्टाफ के लोग एक पेपर पर साइल लेते हैं जो के इस गेम में हिस्सा लेने के बारे में थी केरी तभी यहाँ पर ये भी नोटिस कर लेती है कि उस टूडियो में हर चकापर कैमरास लगे हुए थे यहाँ केरी के इलावा और लोग भी थे जो इस गेम में हिस्सा लेने आये थे वहाँ पर जिपने भी लोग थे सब को ये लग रहा था कि वो बड़े ही आसाने से जीट जाएंगे तभी वहाँ एक स्क्रीन चलती है जिस पर जैक्स प्रो आता है जिसने उपने चेहे पर मास पहना हुआ था वो सबी को यहाँ पर गेम्स के बारे में बताता है वो ये भी कहता है कि इस गेम के बाद वो सोशल मीडिया को छोड़ देगा वो कहता है कि मेरे सारे अकाउंट्स जिस पर 115 मिलियन फॉलोवर्स है मैं अपनी आईडी उस इंसान को दे दूँगा जो इस गेम को जीतेगा यानि कि इस गेम का विनर होगा जिसको सुनकर गेम केलने आई प्लेयर सब भी खुश हो जाते हैं पर थोड़ा हिरान भी थी सब कुछ बताने के बाद जेक्स प्रो यहाँ पर सब को पहनी गेम का नाम बताता है साइमन सेज वो कहता है कि जब साइमन सेज कहेकर आप लोगों को कुछ भी करने का कहा जाए आप लोगों को वैसा ही करना होगा जैसे कि साइमन कहेगा जम करो कूदो तो आप लोगों को कूदना होगा और अगर इसके इलावा किसी ने कुछ भी किया तो इस गेम से निकाल दिये जाएंगी और बाकी की बचे लोग आगे इस गेम को खेलेंगी इसी तरह से गेम आगे बढ़ती रहेगी और आफिर में एक विनर होगा जिसके बाद वहाँ पर एक फॉक्स मैन आता है जिसमें लोमरी का ड्रेस पहना हुआ था इसका काम हारने वाले प्लेयर्स को गेम से बाहर करने का था उसको दे तरसक बहुत कुछ थी वहाँपन स्टाफ का एक और आदमी जिसमें लाल रंगे कपड़े और चेहरे पर मास पहना हुआ था वो सीरियों से उपर जाकर गन लेकर बैट जाता है अब गेम शुरू हो गई थी यहाँ पर एक प्लेयर ने गल्दी कर दी थी वो फॉक्स मैन उसको पने पास पुलाता है और बुरी तरह एक हटोड़ा लेकर उसे मार देता है उस प्लेयर को मरता देख सबी डर गए थी तब एक गड़की वहाँ से भागने की कोशिश करती है लेकिन यहाँ उपर बैठा आदमी उस पर भी गोली चला कर उसे मार देता है ऐसे ही वो बहुत से लोगों को मार देते है जो जो भागने की कोशिश कर रहे थी यह सब देखकर वाँ पर बचे हुए प्लेयर्स इस बात को समझ गए थी कि अगर उन्होंने इस गेम को ना खेला तो उन्हें पर अपनी चान से जाना होगा इस गेम को दुपारा से खेलने का कहा जाता है साइमन सब को एक टांग पर खड़ी होने का कहता है पर एक प्लेयर्स एक बलती हो गई थी उसका बैलंस खराब हो जाता है तब ही एक स्टाफ का आदमी उस पर भी गोली चला कर उसे मार देता है जिसके बाद अग्या काम ये था कि सब को कुछ वक्त के लिए अपना सास रोकना होगा पर यहाँ पर एक लड़की को उल्टी हो जाती है मतलब वो अपना सास रोक नहीं पा रही थी इसलिए उसे भी गोली चला कर मार दिया जाता है उस लड़की को देखकर वहाँ पर प्लेयर्स भागने की कोशिश करते है लेकिन उन्हें भी वहाँ पर मार दिया जाता है पहना राउंट खतम हो गया था बचे थे 8 प्लेयर्स जिनको जेक्स प्रोब मुबारिक बात देता है और कहता है कि आप लोगों को इस दीन को खेलना होगा और सभी को एक एक करकी अपने बारे में बतानी का कहता है और आखर में 8 प्लेयर्स जोके कार्टोन चैनल की होस्त थी इन सब के बाद जेक्स प्रोब को एक आदमी उसे इस गेम की वीडियो देता है जिसको लेकर वो अपने दोस्त की पास चाता है और उसे बताता है कि बहुत चलती हम यहां से भाग जाएंगी तो बारा से हाँ स्टूडियो को देखते हैं बजे हुए 8 प्लेयर्स को इस गेम को खेले के लिए कपड़े दी गए थी जिनको सभी पहल लेती हैं पर सब के सब अभी बहुत सदा डरे हुए थी सब यही सोच रहे थी कि आखर इनके साथ होने क्या वाला है यह जिन्दा रहींगी या पहले प्लेयर्स की तरह मारे जाएंगी यहाँ पर केरी के साथ कॉमेडियन और जिम ट्रेनर ने मिलकर अपनी एक टीम बना ली थी उन्हें डेख बिस्निसमैन भी स्टीवन के साथ अपनी टीम बना लेता है जिसके बाद अब दूसरी गेम शुरू हो गई थी इसमें जेक्स प्रो बताता है कि सब को एक नंबर दिला जाएगा और उसी नंबर के मताबिक सब अपने बारी का इंतजार करेंगी उसके बाद जिसका नंबर होगा उसे जम कूत कर आगे बढ़ना होगा जब बोर्ड मेला होगा तब आप लोगों में आगे जाना है और लाल रंके आने पर रुख जाना होगा अगर कोई लाल रंके आने पर आगे बढ़ा या कूदा तो वो हार जाएगा जैसे ही कोई भी एक लियर इस गेम में हारेगा तो ये गेम रही पर ख़तम हो जाएगी अब गेम स्टार्ट होती है बारी-बारी सब खिलती है यहाँ पर बिसनिसमें एक चलाकी करता है वो कैरी से अपना नमबर बदल लेता है फिर बारी आती है टीवी शो घोस्त की जैसा कि इस गेम का सूल था जो हारेगा वो अपनी जान से जाएगा केरी बहुत रोती है वो अपनी साथी की जान बचाने की कोशिश करती है पर फॉक्समैन उसे भी मुका बार कर दूर करता है अब यहाँ पर दूसरी गेम भी खत्म हो गई थी जिसके बाद हम बचे साथ जर्स को देखते हैं जो एक बड़े हाल कमरे में थे केरी और कुमेरियन लड़की अभी भी अपनी साथी के लिए बहुत दुकी थी तब यह उन दोनों के पास बिस्नस मैनाता है जो कह रहा था कि स्टीवन को हराने में उन्हें उसकी मदद करनी होगी क्योंकि उसी की वज़ा से उनके साथी की मौद हुई है वो कहता है कि वो एक बहुत बुरा इंसान है वो दोनों उसकी बादों को सुनकर हा कर देती है मदद अब यह बिस्नस मैन के टीम में शामिर हो गई थी उदर दूसरी साइट पर कुग भी अपने लिए पार्टनर डून रही थी क्योंकि वो भी अकेली थी उसे वहाँ पर सब मना कर देती है जो वो स्टीवन के पास जाती है तब उसे गुसे में जोर से मुका मारता है जिससे उसकी नाक से खून आने लगाता और वो बेगोश हो गई थी तब यह वीडियो गेमर लड़का उसके पास आता है और उसका खून साफ करता है वो कैरी और कॉमेडियन लड़की को ये भी कहता है उदर दूसरी तरफ हम जेक्स प्रो को देखते हैं जो अपनी दोस्त के साथ था जिसको हमने कहानी के शुरू में भी देखा था उसकी दोस्त के पास सबी प्लेयर्स के मॉबाइल फोन से जो पैट कर मॉबाइल से उनके घरवालों को मैसेजिस कर रही थी इस गेम में इनोंने भूर बुल या बांसी को पार करना था जेक्स प्रो बताता है कि ये प्लेयर्स के मर्जी होगी कि वो इस गेम को खेलना चाते हैं या नहीं तब ही ये बात सुनते ही जिम ट्रेनर जंदी से इस गेम को खेलने के लिए तयार हो जाती है और टाइम शुरू होते ही अब स्टिकर कोर्स को पार करने लगी थी मगर उसके अंदर चाते ही उसे फॉक्स में मिलता है जो उसे आगे जाने से रोक रहा था पर जैसे तैसे वो उससे बाहर आजाती है सब उसे देतर बहुत खुश थे लेकिन यहाँ पर तब यह एक आदमी उसे गोली मार केता है क्योंकि उसने इस गेम को टाइम पर पूरा नहीं किया था एरी भी इस गेम को खेलना चाती थी पर रुख चाती है वो सबसे कहती है कि मैं यहाँ से बाहर निकलना चाती हूँ चाहे बाहर के जिन्दकी जैसे मरज़े हो मैं बस यहाँ से जाना चाती हूँ मगर थोड़ी देर बाद वो कहती है क्या पता इस गेम को जितने के बाद में यह जिन्दकी बदर जाए इसलिए यह सब सोचकर वो तुबारा से टेम में जाकर खड़ी को जाती है जिसके बाद ये गेम भी खत्म हो गई थी अब रात को हमें गड़की को देखते हैं जो हाल के बाहिर पहरा दे रही थी जो जेक्स फ्रो की ही साथी थी वो उपने चेप में कुछ छुपा दी है ऐसा करते हैं उसे दूसरा आद में देख लेता है और कहता है कि सोच लो जेक्स फ्रो के साथ अगर कोई कदारी करोगी तो बहुत पश्टा होगी लेकिन वो ये बाद सुनकर वहां से चली जाती है और काल कर ये जेक्स फ्रो की दोस्त को बुडाती है वो उस चीज़ को लेकर उसे दी देती है यहाँ पर हमें पता चलता है कि जेक्स फ्रो की दोस्त उसे मारना चाहती थी और उसने इस लड़की से जहर मंगवाया था ताकि वो जेक्स फ्रो को मार सकी इसके बाद हमें तुबारा से हॉल का सीन दिखाय जाता है जहाँ पर केरी का साथी उसे चिकाता है जो ki सो रही थी क्योंकि आज रात इन्हों दिया से भागने का प्लैन क्या हुआ था वो लड़का जाकर फोस्समेन को देखता है उसे लग रहा था कि वो सो रहा है पर जैसे ही वो उसके हाथ दोड़े को हाथ लगाता है तो वो जाग जाता है तब ही वो दड़का उसी डर जाता है और चुप चाप जाकर सो गया था सुबा भी हो गई थी साथ ही इनकी चोती गेम भी शुरू हो जाती है ये गेम थी म्यूजिकल चेर जाने के जब तक म्यूजिक चलता लिएगा इन्हें चेर्स की इर्द की धूमना होगा और म्यूजिक के बंद होने पर जो सबसे पहले बैठेगा वो ही जीच जाएगा और जो नहीं बैट पाएगा वो हार जाएगा फिर जो आखिर तक इस गेम को खेलेगा उसके अकाउट में बहुत से पैसे बेचे जाएगे ये गेम अब शुरू होती है एक एकर कर सभी प्लेयर्स बाहिर हो गए थी आखिर में कुकलेटी और स्टीवन बच्टे है जहां दूसरी करफ उन प्लेयर्स को भी दिखाया जाता है जो गेम से तो बाहिर हो गए थी पर वो अभी भी जिन्दा थी तब यहां पर जैक्स फ्रोक की फीडियो चलती है जिसमें वो बताता है कि गेम में एक मज़े का टुिस्ट है यहां पर वो मरेगा जो आखर में चेर पर नहीं बैट पाएगा अब स्टीवन और कुकलेटी में मुकाबला होता है जहां पर कुकलेटी जीत रही थी लेकिन तबी स्टीवन उसे चीर जे नीची गिरा देता है और खुद उस चेर पर बैट गया था बहिमाने से स्टीवन ने इस गेम को जीत लिया था उसकी सरकत को बागी के प्लेयर्स भी स्क्रीम पर देख रहे थी ये सब देखकर बिस्निसमैन सब को स्टीवन की खिलाफ बढ़ता है कि उसे तुसे अपनी जीत की पड़ी है उसे किसी की कोई फिक्र नहीं ये सब बाते सुमकर सबी बचे हुए प्लेयर्स बिस्निसमैन के टीम में शामिल हो गए थी ये गेम भी खत्म हो जाती है जिसके बाद जेक्स प्रो कुपलीडी के पास आता है जो बहुत स्यादा जखमी थी वो से कहता है कि मैंने देखा तुमने सारी गेम्स को बहुत अच्छे से केला है पर अब मैं ये चाहता हूँ कि तुम मेरे स्टाफ का हिस्सा बनो वो को किस बात पर खुशी-खुशी मान गई थी दोस्टी तरफ हाल में केरी और बाकी के ब्लेयर्स थी इन्होंने अब पाच फी गेम को खेलना था जिसका नाम था हाइड अंसी जानी के इन्हें इस घर में छुपना होगा और फॉक्समैन इन्हें ढूंडेगा जेक्स्ट्रू बताता है कि जिसको सबसे पहले ढूट लिया गया वो मारा जाएगा तभी जल्दी जल्दी सब छुप जाते है फॉक्समैन एक कोनी की तरफ जाने लगता है जहाँ पर कैरी चुपी हुई थी पर तभी स्टीवन आवास कर देता है जिससे फॉक्समैन उसकी तरफ बढ़ता है पर वो जल्दी से दूसरी तरफ जाकर छुपकिया था जहां पर बागी के दो प्लेर्स पी छुपे हुए थे तब ही केरी इस घर से बाहर जाने का रास्ता तलाश कर रही थी उधर दूसरी तरफ स्टीवन और बिस्निसमेन मिलकर कॉमेडियन लड़की को धबता दे कर बाहर निकाल देते हैं फॉक्स मैन ने उसे दीख लिया था और उसे पकड़ कर मारने लगता है आवाजे सुटकर केरी अपनी दोस को बचाने जाती है पर उसके पहुचने से पहले फॉक्स मैन ने कॉमेडियन लड़की का गला दबाकर उसे मार दिया था ये भी कैरी बहुत रोती है उसके दोस्त की मौत के साथ ये केम भी खत्म हो गई थी कैरी अब बहुत जादा दुखी थी वो वहाँ पर स्टीवन पर जिला दी है और कहती है कि तुमने अच्छा नहीं किया तब ही हम दूसरी तरफ जैक्स प्रो को देखते हैं जो कॉप लेड़ी को अपने साथ स्टोडियो में ले गया था जहाँ पर उसने उसी लड़की को बात कर रखा हुआ था जिसमें इसकी दोस्को इसे मारने के लिए जहर दिया था इसका मतलब ये था कि जैक्स प्रो को अपनी दोस्की सचाही पता चल रही थी कि वो इसे मारना चाहती है वो कॉप लेड़ी से कहता है कि इस लड़की को देखो तो भी इसे मारना है इसने मेरे साथ गत्तारी की है अगर तो मेरी टीम में शामिल होना चाहती हो तो इसे मार दो ये बास सुनते ही कुपलेडी बागलों की तरह उस लड़की पर हमला कर दीती है और उसे भी मार देती है इसके बाद इनकी छड़ी गेम शुरू हो जाती है यहाँ पर इनोंने बड़ी सी बाल को दूसरी तरफ टेकना था जो के वसिन में बहुत भारी थी अब इस गेम में आफिर में मुकाफला केरी और बिस्निसमैन का था जहाँ पर केरी उसे हरा देती है उसने कोमेडियन लड़की का बच्चा ले लिया था इसलिए अब जब यहाँ पर बिस्निसमैन हार गया था तो उसे भी गोली मारती जाती है मगर वो मढ़ते हुए फॉक्समैन का मास कटा देता है इस बात पर उसे बहुत गुसा आया था वो अपना हाथ तोड़ा लेकर बिस्निसमैन को मार देता है ये देख सभी प्लेइर्स डर गए थे जिसके बाद जेक्स प्रो स्क्रिंग पर आता है और इन्हें साथवी गेम के बारे में बताता है जो एके शाम को खेलनी थी जेक्स प्रो जो पनी दोस्त के साथ था उसकी दोस्त उसके लिए जूस लाती है जिसमें उसने जहर मिलाया हुआ था यहाँ पर जेक्स प्रो एक चलाकी करता है वो उस चूस को पहले अपनी दोस को पीने का कहता है मगर वो नहीं पीती और वहाँ से भाग जाती है कभी जो वो भाग रही थी तो कुप लेडी वहाँ पर आकर उस पर भी गोल्या चला देती है उसने उसे भी मार दिया था इस तरहा कुप लेडी दें जेक्स प्रो का परूसा भी हासिल कर लिया था वो दोनों एक साथ हो गए थी अब इन्यापर साथ वे गेम को खेलना था जिसका नाम था हैंग मैं यहां पर इन्हों ने सही लफ़ को बताना था और जो ऐसा नहीं करेगा उसको बिश्ली के जटके दिये जाएंगी स्टीवन तो टीक लफ़ बता देता है और उसकी जान में बच गई थी और कैरी का दोस्स उसे बचाने की खातिर गलत लफ़ बोल देता है जिस वज़ा से उसे जोरदार जटके दी जाती है उन जटकों से उसके भी मौद हो जाती है उसने कैरी को बचाने की खातिर अपनी जान दे दी थी वो ये सब देतर बहुत रोती है गेम में बचे थी अब स्टीवन और कैरी यहां पर वो स्टीवन से कहती है कि तुम ही सबकी मौत के जिमेदार हो तुम्हारी वजा से ही सब मरे है तुम्हें एक बहुती बुरे इंसान हो जो सिर्फ अपने बारे में सोचता है यहाँ पर स्टीवन कैरी से कहता है तुम चाहिए जो मर्जी का हो पर कल तो मैं ही जीतूँगा अब अगला दिन भी आ जाता है इन्हें यहाँ पर आखरी गेम को खेलना था जिसके असूल यह थे कि प्लियर्स को मेदार पे लगे चंडे को तीन मिन्ट के लिए पकरना होगा जेक्स प्रो दोनों को ये भी बता देता है कि ये फाइनल और आखरी गेम है जिसके बाद मैं इस सारी गेम को अपने अकाउट पर अपलोड कर दूँगा और मैं यहाँ से यहाँ बेशा के लिए चला जाऊंगा गेम की शुरू होते ही केरी और स्टीवन दोनों एक साथ लाल चंडे को पकड़ लेते हैं तभी जोन लगाकर स्टीवन उस जंडे को अपनी तर्फ ठैशता है जिससे केरी जमीन पर गिर गई थी पर जैसे ही केरी को एक और जंडा नजर आता है जोके काली रंगा था वो उसकी तर्फ भागती है और उसे ले लेती है जो बिल्कुल सही जंडा था तभी कुप लेडी स्टीवन को गोली चला कर मार देती है क्योंके वो हार चुका था कुप लेडी ने स्टीवन से अपना बतला भी ले लिया था जैक्स प्रो स्क्रीन पर आकर केरी को जीतने के मुबारिक पाद देता है तभी वहाँ पर उसकी साथ ही आगे थे केरी भी अब सोशल मीडिया पर बहुत मशूर हो गई थी वो बैटी किसी से फोन पर बात कर रही थी वो आदमी उसे एक वीडियो गेचता है और देखने का कहता है जैसे ही वो वीडियो को देखती है वो वीडियो देखकर हैरान हो गई थी त्यूंकि उस वीडियो में कोई और नहीं बलकि जैक्स प्रो था जो अपने नए नाम नए आईडी के साथ वापिस आ गया था जो फिर से वीडियो बना रहा था अपने नए नाम के साथ जिसको देखर कैरी बहुत डर गई थी अगी जैक्स प्रो इसके साथ गेम्स खेलेगा किस-किस की जान लेने वाला था और इसे सिस्पेंस के साथ ये कहानी यही बर्पत मुचाती है